Now students question number 23 देखिए, कह रहा है कि which of the following is not a straight chain hydrocarbon. Okay students, इसमें से कौन सा straight chain hydrocarbon नहीं है ये आपको पहचानना है। देखिए इसको मैं आईयूपैक नेम की हेल्प से भी बताऊंगा आपको, ठीक है। आईयूपैक नेम बनाते टाइम अगर कोई साइड चेन में ना आए तो वो स्ट्रेट होगा, परेशान ना हो, मैं आपको बताता हूं। देखो किस तरीके से, ये देखिए बच्चों, ये जो फर्स्ट कंपाउंड है आपका C S three, C S two, C S two, C S two, C S two और फिर यहां से बेंड हो गया ये। अब आप बोलोगे सर ये तो स्ट्रेट है नहीं, यहां से बेंड हो गया है, नहीं ऐसा नहीं है। देखिए बच्चों, अगर कोई भी यहां से देखिए ब्रांच निकली हुई ना, आपको ऐसा लग रहा है ब्रांच है, लेकिन ये ब्रांच नहीं है। क्यों? क्योंकि खुद सोचो, ये वाले सी एस थ्री को पकड़ के अगर ऐसे खींच दोगे तो सीधा हो जाएगा। यानी कि समझो इसको आप क्या कर सकते हो, ये सी एस थ्री लिखा हुआ है यहाँ पे, ये लीजिए C S three single bond, ये देखिए सी एस टू है, यस सर। फिर नेक्स्ट सी एस टू ये सिंगल बॉन्ड, यस सर। फिर नेक्स्ट सी एस टू ये वाला सिंगल बॉन्ड है, ठीक। कितने हो गए देख लीजिए, one carbon, two carbon, three carbon, four carbon. फिर सिंगल बॉन्ड में आ जाओगे यहाँ तो ये देखिए फिर से सी एस टू है, यस सर, ठीक। और फिर ये जो नीचे लग गया है सी एस थ्री, इसको आप सीधे भी तो लगा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसको पकड़ के ऐसे खींच दो, स्ट्रेट चेन हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो ये स्ट्रेट चेन है, ठीक। अगर इसका आईयूपैक नेम आप करना चाहो तो फटाक से देख लो बच्चों, यहाँ देखिए वन कार्बन, टू कार्बन, क्योंकि आईयूपैक नेम करते टाइम हमने पढ़ा हुआ है, नहीं पढ़ा है तो सुन लो। Select the longest chain of the carbon atom, I repeat, select the longest chain of the carbon atom, ठीक। कार्बन एटम की लॉन्गेस्ट चेन आनी चाहिए, यानी कि ज्यादा से ज्यादा कार्बन आपके कवर होने चाहिए। जब आप नंबरिंग कर रहे हो तो आपको ज्यादा से ज्यादा कार्बन एटम वहां कवर होने चाहिए। मतलब समझो, देखो one two three four five six, सारे के सारे कार्बन कवर हो गए, ऐसे समझो आप। देखो वन टू थ्री फोर फाइव, अब आप कह रहे हो सर इसको छोड़ दे रहे हो, क्यों छोड़ दे रहे हो भाई, ये भी कवर हो जाएगा। लीजिए यहां नंबरिंग ऐसे कर दो चाहे, और चाहे इसको पकड़ के ऐसे पकड़ के स्ट्रेट में लिख दो और ऐसे करके नंबरिंग आप कर दो, ठीक। इसका नाम क्या पड़ेगा, सब जगह कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है। जब कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है तो वो एल्केन होते हैं, यानी कि क्या है, एल्केन है। एल्केन में पीछे क्या लगता है, ए एन ई एन। देखिए ये आपका एल्केन है, ठीक। फटाफट देख लीजिए इसको किस तरीके से करेंगे। एल्केन, एल्केन में हम क्या लगाएंगे, सफिक्स क्या लगाएंगे लास्ट में, A N E N, okay. So suffix का मतलब जो लास्ट में लगाएंगे, ठीक है, ए एन ई एन। अब सुनो, सिक्स कार्बन है यहाँ, one two three four five six, six के लिए क्या लिखते हो आप, हेक्स। सिक्स कार्बन है तो हेक्स, ठीक है। तो इसका नाम क्या पड़ेगा, इसका नाम पड़ गया एच ई एक्स हेक्स, और प्लस एल्केन है क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम हो गया क्या इसका, हेक्सेन, ठीक है। तो ये देखिए, ये तो हो गया आपका straight chain. Which of the following is not a straight chain, okay, so option A हो नहीं सकता है तो स्ट्रेट हो गया। सेकंड वाला साफ साफ दिखाई पड़ रहा है बच्चों, स्ट्रेट चेन है, one carbon, two carbon, three carbon, four carbon, five carbon और सिक्स कार्बन, यानी कि जो ऊपर वाला था हेक्सेन वही नीचे वाला भी है, तो सेकंड वाला भी क्या हो गया, हेक्सेन हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। ये लीजिए, तो ये भी स्ट्रेट चेन नहीं होगा, ये भी नहीं हो सकता है। नाउ ऑप्शन सी में आ जाइए, ठीक।
मतलब ये स्ट्रेट चेन हो गया, उनको स्ट्रेट चेन जो नहीं है वो चाहिए, ठीक। सो ऑप्शन सी में देखिए, अब देखो ये बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं, मैं आपको बताऊं इसमें नंबरिंग करो अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखो जरा, ये कार्बन नंबर वन है, फिर ये कार्बन नंबर टू है, फिर ये कार्बन नंबर थ्री है, फिर ये कार्बन नंबर फोर है, फिर ये कार्बन नंबर फाइव है और ये वाला कार्बन नंबर सिक्स है, ठीक। One two three four five six. देखिए सभी नंबर यहां फिर से कवर हो गए, यानी कि फिर से हेक्सेन लिखा हुआ है। बस इन्होंने क्या किया, ये वाले एंड से बेंड कर दिया और ये वाले एंड से बेंड कर दिया है, ठीक। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा ये मैं आपको दिखाता हूं। देखिए बच्चों अभी समझ में आ जाएगा। कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक। तो छह कार्बन स्ट्रेट चेन में बना लो, एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन स्ट्रेट चेन में हो गए, ठीक। सभी कार्बन के बीच में क्या है, सिंगल सिंगल बॉन्ड है, single bond single bond single bond single bond single bond, ठीक। अब एक कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, फोर। तो इस कार्बन को देखो वन बना चुका है, टू थ्री फोर। इस कार्बन को देखो वन टू, ये रहा थ्री, ये रहा four, one two three four, one two three four, ठीक, वन टू थ्री फोर। एक कार्बन हमेशा चार बॉन्ड बनाता है, वन टू थ्री फोर। अब हाइड्रोजन लगाना शुरू करो, हाइड्रोजन हमेशा सिंगल बॉन्ड बनाता है, hydrogen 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 hydrogen, ठीक। अब सुनिए, ये देखिए, अब आप देख सकते हो कार्बन नंबर वन पे कितने हाइड्रोजन लगे, थ्री। यहाँ पे देखो कार्बन नंबर वन पे कितने हाइड्रोजन लगे, ये सी एस थ्री ना, वन कार्बन थ्री हाइड्रोजन, तो वन कार्बन थ्री हाइड्रोजन, ये लीजिए, क्या दिक्कत है। कार्बन नंबर टू पे कितने हाइड्रोजन लगे, टू, सी एस टू लिखा है, यहाँ पे देखो सी एच टू, ये लीजिए। कार्बन नंबर थ्री पे कितने हाइड्रोजन है, टू है, तो सी एस टू है, ये लीजिए सी एस टू है, ठीक है स्टूडेंट्स। कार्बन नंबर फोर पे टू हाइड्रोजन है, ये लीजिए सी एस टू, तो यहाँ पे ये भी है क्या आ गया, सी एस टू आ गया, ठीक। कार्बन नंबर फाइव पे कार्बन वन हाइड्रोजन टू, ये लीजिए कार्बन नंबर फाइव पे कार्बन वन हाइड्रोजन टू, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद कार्बन नंबर सिक्स पे one carbon three hydrogen, one carbon और थ्री हाइड्रोजन, ये लीजिए। जो ये लिखा है वही तो ये लिखा है, तो ये तो स्ट्रेट चेन है, बस मैंने आपको स्ट्रक्चर बना के दे दिया। तो ये भी आपका क्या है, ये भी आपका है बच्चों क्या, हेक्सेन है। ओके स्टूडेंट्स, ये भी आपका है क्या, हेक्सेन। तो यहां से हमने ये सीखा कि जो आपको स्ट्रेट चेन देखने में ना लग रहा हो उसका आईयूपैक नेम कर लो, यानी कि select the longest chain of the carbon atom, और देखो कोई कार्बन छूट तो नहीं जा रहा है, ठीक। अभी पता चलेगा आपको, रुक जाओ मैं क्या कह रहा हूं, यहां पे देखो जरा, तो इनमें से कोई भी आपका स्ट्रेट चेन नहीं हुआ। लास्ट वाला देखो, अब लास्ट वाला बड़ा मजेदार है, देखो नंबरिंग अगर आप करोगे यहां पर, ठीक, देखिए ये कार्बन वन, ये कार्बन टू, अब घूम के अगर इधर आ जाओगे वन टू और ऐसे कर दोगे, ये कार्बन नंबर थ्री तो गलत हो जाएगा। क्यों सर? क्योंकि आपको रूल क्या बताया मैंने, select the longest chain of the carbon atom, ज्यादा से ज्यादा कार्बन एटम आपके चेन में, चेन में कवर होने चाहिए। अगर आप घूम के आ जाओगे वन टू थ्री, तब तो ये सब छूट जाएंगे, ये वाला ये वाला ये छूट जाएगा। तब आपके पास ऑप्शन क्या है, आपके पास ऑप्शन ये है कि आप इसकी नंबरिंग इस तरीके से करिए। देखिए ये कार्बन नंबर वन, ये कार्बन नंबर टू, घूम के ऐसे आ नहीं सकते हो तो ये थ्री नंबर नहीं मिलेगा इसको, ठीक। ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर और ये हो गया देखिए इस तरीके से फाइव। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। जब ऐसा हो गया तो आप देखोगे तो ये आपका स्ट्रेट चेन नहीं है क्योंकि साइड में सी एस थ्री आ रहा है। अब इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि मैं क्या कह रहा हूं, इसको मैं रब कर दूं, ये वाले को मैं रब कर दूं, ठीक है, या मैं यहीं पे छोटा सा कर देता हूं। देखो ध्यान से चेक करो बच्चों, चेन में कितने कार्बन आ रहे हैं? One two three four five, ठीक। तो फाइव कार्बन एटम बना लो, one two three four five carbon atom बना लिए, सभी कार्बन को सिंगल सिंगल बॉन्ड से जोड़ दो। यस सर। अब ध्यान दो बच्चों, कार्बन नंबर वन और कार्बन नंबर टू पे ये देखिए, ये साइड में चेन निकली हुई है, अगर आप ध्यान दें बच्चे, ये देखिए कार्बन नंबर टू पे ये बॉन्ड आ रहा है ऐसे करके, ए ये वाला, ठीक। तो कार्बन नंबर टू पे ए ये देखिए सी एस थ्री निकला हुआ है, तो कार्बन नंबर टू पे आपकी ज़िम्मेदारी आप सी एस थ्री लगा दो, यानी कि मिथाइल। सी एस थ्री को क्या बोलते हैं? मिथाइल। तो यहाँ से देखो कार्बन नंबर वन और ये कार्बन नंबर टू है, तो कार्बन नंबर टू पे आपको क्या करना है, यहाँ सिंगल बॉन्ड खोल के ये वाला बॉन्ड है, ये, ये वाला बॉन्ड, ठीक, यहाँ पर लगाकर, और ये पीछे क्या लगा हुआ है सी एस थ्री, तो आपको यहाँ लिख देना चाहिए सी एस थ्री, ये लीजिए, क्या दिक्कत है, ठीक। अब, अब सभी कार्बन की वैलेंसीज को हाइड्रोजन से फुलफिल करा दो, ठीक। ये वन बॉन्ड बना चुका है, टू थ्री फोर, ठीक, ये थ्री बॉन्ड बना चुका है, वन बनाएगा, ये टू बॉन्ड बना चुका है, थ्री फोर, ये टू बॉन्ड बना चुका है, थ्री फोर, ये वन बॉन्ड बना चुका है, टू थ्री फोर, ये लीजिए, और सब जगह हाइड्रोजन लगा दो, तो hydrogen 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 hydrogen, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन और यहाँ हाइड्रोजन। ओके स्टूडेंट्स, अब आप देख सकते हैं बहुत ही क्लियरली यहाँ पर ये कार्बन नंबर वन है, ये कार्बन नंबर टू है, ये कार्बन नंबर थ्री है, ये कार्बन नंबर फोर है और ये हो गया देखिए carbon number five. Okay students, अब आप देख लो कार्बन नंबर वन पे थ्री हाइड्रोजन है, कार्बन नंबर वन पे थ्री हाइड्रोजन है, देखिए वन कार्बन थ्री हाइड्रोजन, ये कवर हो गया, ठीक। फिर कार्बन नंबर टू में एक ही हाइड्रोजन है, सी एच है, ये देखिए कार्बन नंबर टू में एक ही हाइड्रोजन है ऊपर, ये देखिए, और नीचे सी एस थ्री लगा हुआ है, यानी कि साइड में सी एस थ्री लगा हुआ है। फिर कार्बन नंबर थ्री में टू हाइड्रोजन है, ठीक, यहाँ पे देखिए सी एस टू, ये देखिए कार्बन नंबर थ्री में सी एस टू, फिर कार्बन नंबर फोर में C S two, carbon number four में सी एस टू और कार्बन नंबर फाइव में C S three, carbon number five है सी एस थ्री, ठीक। तो इस तरीके से क्या हुआ, ये सब तो स्ट्रेट चेन में आ गए और यहाँ पर ये देखिए ये एक साइड में निकल गया जिसका नाम क्या है सी एस थ्री, जो कि मिथाइल होता है। सी एस थ्री हमेशा क्या होता है, मिथाइल होता है। तो इस सी एस थ्री को मैं आपको ऐसे भी दिखा देता हूं ओपन करके, ठीक, मतलब एक्सपैंड करके, ये सी और single bond H, single bond H, single bond H, ठीक। तो इस तरीके से ये वाला जो सी एस थ्री है ये साइड चेन में आ गया, तो ये हो गया स्ट्रेट और ये साइड में आ गया एक कार्बन। जब भी साइड में कार्बन आ जाएगा तो वो स्ट्रेट चेन में होगा नहीं है, तो साइड चेन hydrocarbon है, इसमें एक साइड में चेन निकल रही किसकी, सी एस थ्री की, मिथाइल की। तो इसका इसका आईयूपैक नेम क्या होगा ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो इसका आईयूपैक नेम होगा क्या, टू नंबर कार्बन पे क्या लगा हुआ है, मिथाइल। ये सी एस थ्री को क्या बोलते हैं, जिसको नहीं पता कॉपी में नोट करो बच्चों, सी एस थ्री कहीं पे लगा होता है तो ये एक एल्काइल होता है, इसको हम मिथाइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिथाइल, ठीक। तो अब इसका आईयूपैक नेम क्या पड़ेगा, दो नंबर कार्बन पे क्या लगा है, मिथाइल, तो हम लिखेंगे टू मिथाइल, यानी कि हम कहना चाहते हैं कि दो नंबर कार्बन पे क्या लगा हुआ है, मिथाइल लगा हुआ है। सो टू मिथाइल, और स्ट्रेट चेन में one two three four five, जितने कार्बन स्ट्रेट चेन में आएँगे उनको ही काउंट करना है, ठीक। तो one two three four five, five के लिए पेंट लगाते हैं। कुछ बच्चे बोल रहे हैं हेक्स क्यों नहीं लगा रहे हो, ये सिक्स्थ कार्बन है भैया, सिक्स्थ कार्बन साइड में आ रहा है, जो स्ट्रेट चेन में होंगे उनको ही काउंट करके आपको, आपको वर्ड रूट लगाना है। वर्ड रूट मतलब कितने कार्बन है वो लगाना है, ठीक। तो दो नंबर पे मिथाइल, तो two methyl, one two three four five, five के लिए पेंट लगाते हैं, ठीक। तो टू मिथाइल, पेंट, और कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो एल्केन है, यानी कि पेंटेन, ये लो, ठीक, टू मिथाइल पेंटेन इसका आईयूपैक नेम है। सो, आपका इसमें से कौन सा स्ट्रेट चेन नहीं है? So option D, option D मेरा साइड चेन में चला गया, ये स्ट्रेट चेन नहीं, option D is the correct option, note कर लीजिए।